Hello viewers, welcome back to my channel best care of pregnancy. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज की इस वीडियो हम बात कर रहे हैं कि अगर आप प्रेगनेंसी के लिए प्लान कर रहे हैं तो क्या आपको पता है कि folic acid का कितना बड़ा रोल होता है प्रेगनेंसी कंसीव करने में, मिसकैरेज को रोकने में। अगर आप pregnant हो गए हैं तो उसके बाद आपकी प्रेगनेंसी को नाइन मंथ तक मिसकैरेज से बचा के रखने में बहुत बड़ा रोल होता है folic acid का। बहुत सारे लोग हैं जो folic acid के बेनिफिट्स नहीं जानते हैं। एक पहले मैंने वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने folic acid multivitamins के नाम बताए थे, एक में folic acid के बारे में भी कुछ आपको बताया था। आज की इस वीडियो में मैं फिर से folic acid के बारे में आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे नए व्यूअर्स हैं जो हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं और वो folic acid के बारे में कुछ भी नहीं जानते। तो वो अलग अलग वीडियोस पे कमेंट करके पूछते हैं कि मैम कितने दिन तक खाना चाहिए, कब लेना चाहिए, कितनी मात्रा में लेना चाहिए और हम pregnant हो गए हैं तो क्या हमें इसे बंद कर देना चाहिए। सारी बातें ओवरऑल आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। बहुत ताकत होती है folic acid में, बहुत बड़ा रोल होता है folic acid का। अगर आपकी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही है तो अगर आप इसको लेते हैं तो आप बहुत जल्दी गर्भधारण भी कर सकते हैं, क्योंकि मेरे बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जिन्होंने folic acid लेने के बाद with in month pregnancy conceive की है। आप भी कंसीव कर सकते हैं। चलिए बताते हैं कैसे। वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। कोई भी क्वेरीज आपकी हो अगर पर्सनल तो उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। Instagram Handle है Best Care Of Pregnancy. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Folic acid कितनी मात्रा में लेना चाहिए और pregnant होने, अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई करें तो कितने समय पहले स्टार्ट करना चाहिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये क्वेश्चन होता है। तो देखिए, folic acid की जो मात्रा pregnant होने के लिए जो सही मात्रा होती है वो है फाइव एम जी। कई अलग अलग वीडियोस पर लोग कमेंट करते हैं कि फाइव एम जी तो मैम बहुत ज़्यादा है, फोर हंड्रेड एम सी जी होनी चाहिए, एट हंड्रेड एम सी जी होनी चाहिए। फाइव एम जी बिल्कुल सही मात्रा है प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए folic acid की। आप किसी डॉक्टर के पास जाएंगे, मान लीजिए जिनको मुझ पर ट्रस्ट नहीं है, अगर आप किसी डॉक्टर के पास चले जाइए कि आप प्लान कर रहे हैं, उन्हें आप बताएं अपनी प्रॉब्लम कि मैं काफ़ी लंबे समय से प्लान कर रही हूँ और कंसीव नहीं हो पा रहा, तो वो आपको folic acid ज़रूर देंगे, हंड्रेड परसेंट देंगे। और उसमें जो मात्रा होगी वो फाइव एम जी ही होगी, क्योंकि यही सही मात्रा है प्रेगनेंसी कंसीव होने के लिए ही। मैंने भी अपनी प्रेगनेंसी जब मैं प्लान कर रही थी तो मैंने इतनी ही मात्रा में folic acid लेना स्टार्ट किया था और बहुत जल्दी मैंने गर्भधारण भी कर लिया था, जो कि मेरे मिसकैरेज के बाद था। बहुत जल्दी, जबकि मिसकैरेज के बाद लोग प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाते हैं। तो जो आपको मात्रा लेनी है वो folic acid की, वो है फाइव एम जी की। अब कब से लेना शुरू करना है? अगर आप अभी प्लान कर रहे हैं प्रेगनेंसी के लिए, मान लीजिए आपने अभी ट्राई करना शुरू किया है या आप दो महीने से ट्राई कर रहे हैं, तो अब आपको लेना स्टार्ट करना शुरू कर देना चाहिए folic acid. अगर आपने अभी से लेना प्लानिंग शुरू की है तो आप अभी से ही स्टार्ट कर सकते हैं। और कब तक लेना है? जब तक कि आप कंसीव नहीं कर लेते, जब तक कि आप pregnant नहीं हो जाते हैं तब तक आपको folic acid कंटिन्यूसली लेते रहना है। अब जब pregnant हो गए हैं तो क्या उसके बाद folic acid बंद कर देनी चाहिए? देखिए, folic acid कोई ख़राब चीज़ नहीं है कि आपको डर लगे कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स हो जाएगा मुझे लेने के बाद, मुझे पीरियड्स में लेना चाहिए या नहीं, मैंने रिलेशन बनाया है लेना चाहिए या नहीं, ओवल्यूशन में लेना चाहिए नहीं। Folic acid आप कभी भी स्टार्ट कर सकते हैं, चाहे आपके पीरियड्स टाइम हो, चाहे आपका ओवल्यूशन टाइम हो, चाहे आपका इम्प्लांटेशन टाइम हो, आप कभी भी स्टार्ट कर सकते हैं। ये आपकी हेल्प ही करेगा, किसी भी तरह से आपको साइड इफ़ेक्ट्स नहीं पहुंचाएगा। Folic acid pregnant होने के बाद भी आप कंटिन्यू रख सकते हैं, क्योंकि pregnant होने के बाद फिर डॉक्टर भी आपकी folic acid start करेंगे। अगर आप पहले से ले रहे हैं, आप उन्हें बता दीजिए कि मैं folic acid ले रही हूँ, तो वो फिर उसको रिकमेंड नहीं करेंगे आपको, क्योंकि pregnant होने के बाद आयरन, कैल्शियम, folic acid ये तीनों चलती है, प्रेगनेंसी के तीसरे महीने से चलती है। लेकिन कई केसेस में डॉक्टर स्टडी करते हैं, पास्ट केस देखते हैं आपका कि पहले कोई मिसकैरेज तो नहीं हुआ है, क्या दिक्कत थी आपकी, आपकी प्रेगनेंसी क्या कैसी है और आपकी हिस्ट्री कैसी रही है, उसके अकॉर्डिंग या तो हो सकता है वो प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों से ही आपको folic acid देना शुरू कर दें। अगर आपकी प्रेगनेंसी सेफ हेल्दी है तो हो सकता है कि आपको तीसरे महीने से वो प्रेगनेंसी के folic acid start करें, लेकिन folic acid, आयरन, कैल्शियम ये पूरी प्रेगनेंसी चलती ही है। तो इसलिए आप बेझिझक होकर के अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं तो 5 mg की folic acid ले सकते हैं। बहुत सारे लोगों के मन में आएगा कि कौन सी लेनी है, इसके लिए चैनल पे वीडियो है, लिंक आपको मिलेगा कमेंट बॉक्स में, देख लीजिएगा। वो सब अच्छे ब्रांड हैं। Folic acid के साथ साथ मल्टीविटामिन्स भी लेनी है, इन दोनों का फ़ायदा होगा तभी आप जल्दी कंसीव कर पाएंगे। मल्टीविटामिन्स इसलिए क्योंकि उसमें vitamin B six, vitamin B nine, vitamin B twelve, ये सारे ऐसे होते हैं कंपोनेंट जो कि प्रेगनेंसी को कंसीव करने में हेल्प करते हैं, आपकी शारीरिक कमजोरी को दूर करते हैं। तो इसलिए folic acid का मल्टीविटामिन लेना ज़रूरी है। अब किस टाइम पे लेना चाहिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो लेना किस टाइम पे है वो ये, जो आपको folic acid लेनी है वो सुबह आप नाश्ते के बाद ले सकते हैं, अपने ब्रेकफास्ट के बाद। अगर आप ब्रेकफास्ट के बाद भूल चुक भूल गए हैं तो आप लंच के बाद भी ले सकते हैं, डिनर के बाद भी ले सकते हैं। ये इसका कोई फिक्स टाइम नहीं है कि अगर एक फिक्स टाइम पे आपने लेना स्टार्ट किया है तो आपको उसी टाइम पे लेना है। आपको लेना ज़रूरी है, खाने के बाद आप कभी भी ले सकते हैं। मल्टीविटामिन रात में सोने से पहले दूध अगर आप लेते हैं तो दूध के साथ ले लीजिए या फिर आप पानी के साथ भी ले सकते हैं। तो इन दोनों की, ये जो दोनों है सप्लीमेंट है, ये कोई मेडिसिन नहीं है folic acid multivitamin, और ना ही इसको कोई फिक्स टाइम पे आपको याद रखना है कि इसको इसी टाइम पे लेना ज़रूरी है वरना इसका इफेक्ट नहीं होगा, फ़ायदा नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। बस खाने के बाद आप कभी भी ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर जब आपको याद आ जाए आप इसको ले सकते हैं।
ब्रांड जैसे कि मैंने बता दिया, वो वीडियो आप देख लीजिएगा, उसमें आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से ब्रांड है, क्योंकि मैं कोई एक स्पेसिफिक ब्रांड नहीं बता सकती हूँ। हो सकता है मैं जो बताऊँ वो आपको आपके आसपास मिले या ना मिले, तो इसलिए उस वीडियो में आप देख लीजिएगा तो आपकी काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। जो आपको मिल जाए अपने आसपास आप उसको ले आइएगा। 5 mg मात्रा होनी चाहिए, इतना ध्यान रखिएगा। और जब आपका कंसीव हो जाए तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिएगा। उसके बाद वो आगे आपको अपने हिसाब से या तो वो अपने ब्रांड की आपको सजेस्ट करेंगे, या फिर आपको हो सकता है कि 3 मंथ कंप्लीट होने के बाद वो बताएं कि आपको folic acid लेना है। folic acid के फ़ायदा ये है कि आप मिसकैरेज से बचे रहेंगे। अगर आपको पीरियड्स प्रॉब्लम है तो आपकी पीरियड प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ओवल्यूशन अच्छा होता है folic acid लेने से। folic acid आप नेचुरली अपने डाइट के थ्रू भी ले सकते हैं, जैसे कि ब्रोकली है, पालक है, बादाम है, और भी हमारी डाइट में कई सारी ऐसी सब्जियां होती हैं जिनमें भरपूर मात्रा में folic acid होता है। तो आप अपनी नेचुरली डाइट के ज़रिए भी folic acid का इंटेक कर सकते हैं और इससे आप बहुत जल्दी गर्भधारण कर लेंगे। ऐसे बहुत सारे कमेंट्स भरे पड़े हैं कई सारे अलग-अलग वीडियोस के नीचे, जिसमें व्यूअर्स कमेंट करके खुद कहते हैं कि मैम हमने folic acid और मल्टीविटामिन्स की हेल्प से बहुत जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव की है। तो I hope कि आप लोगों के लिए भी ये फ़ायदेमंद होगी अगर आप लंबे समय से ट्राई कर रहे हैं तो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं नई खास वीडियो में किसी नई और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और Best Care Of Pregnancy देखते रहिए। Bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy. नमस्कार।